हेलो दोस्तों, हेलो दोस्तों, जैसे ही मैंने आज ट्विटर ओपन किया, एक हाईलाइट चल रहा है Wikipedia Sushant Was Killed. दोस्तों एम करते हैं वन मिलियन वायरल ट्वीट्स ताकि विकीपीडिया इसको नोटिस करे। तो दोस्तों मैंने उस ट्वीट को ओपन किया तो मैंने स्मिता मैम का ये ट्वीट देखा, मैं ज़रा सा शॉक्ड हो गया कि भैया विकीपीडिया में आज एक साल कंप्लीट होने वाला है सुशांत सिंह राजपूत जी के डेथ को, और एक साल होने वाला है और अभी तक विकीपीडिया ने इसको चेंज नहीं किया। ये कैसे हो सकता है? क्योंकि जितना मुझे पता है विकीपीडिया के एक पेज पे कई सारे ऑथर्स एडिटर्स काम करते हैं, तो एक साल में ऐसा कोई नहीं है जिन्होंने चेंज किया है कि सीबीआई ये case under investigation by CBI किसी ने चेंज नहीं किया है। ये थोड़ा सोचने वाली बात है। तो मैं दोस्तों उसके बाद मैं तुरंत मैं गूगल पे गया, मैंने लिखा सुशांत सिंह राज, राजपूत विकीपीडिया पेज, उनका पेज ओपन हुआ। राइट हैंड साइड में नीचे कॉज ऑफ डेथ लिखा हुआ है सुसाइड बाय हैंगिंग। मैं शॉक्ड हो गया कि अभी तक ये चेंज नहीं हुआ है। तो दोस्तों मैंने अब मैं जो इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों एक खुलासा करने वाला हूं कि ये इंटेंशनली किया गया है, विद प्रूफ मैं दिखाने वाला हूं दोस्तों। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, मैं प्रूफ दिखाने वाला हूं कि ये बाय इंटेंशनली लिखा गया है सुसाइड बाय हैंगिंग। तो दोस्तों जैसे इस विकीपीडिया पेज ओपन हुआ, राइट हैंड साइड में cause of death suicide by hanging है, उसके ऊपर पे आप देखोगे एक वन लिखा हुआ है। अगर आपने इस वन को क्लिक कर दिया तो आप शॉक्ड हो जाओगे। मैंने जैसे ही इस वन को क्लिक किया, मुझे एक नीचे एक अपडेट, एक लिंक आया। दोस्तों बहुत शॉकिंग चीज़ है अगर इस लिंक को हमने क्लिक कर दिया तो। इस लिंक को जैसे ही हमने क्लिक किया, जानते हैं कौन सा वेबसाइट ओपन हुआ? वेबसाइट ओपन हुआ है इंडिया टुडे, जिसके एडिटर हैं राजदीप देसाई, जिन्होंने rhea chakroborty का इंटरव्यू किया था। मतलब पूरी दुनिया में, पूरे वर्ल्ड में लिंक कराने के लिए केवल इंडिया टुडे का ही वेबसाइट मिला है, बाकी कोई वेबसाइट पे सही अपडेट एक साल में नहीं किया गया। सीबीआई आ गई, एनसीबी आ गई, ईडी आ गई, ये कोई अपडेट नहीं है। केवल इंडिया टुडे का वो वेबसाइट अपडेटेड है जिसमें लिखा है कि cause of suicide by hanging, बस यही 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 वेबसाइट लिंक किया गया है। मैं शॉक्ड हूँ कि भैया ये तो राजदीप देसाई जी का ये वेबसाइट है, तो ये वहाँ के एडिटर है जो जो rhea chakroborty के सपोर्ट में, जिन्होंने जिनको हम चाय बिस्कुट गैंग बोल रहे हैं।
इसको क्यों लिंक कराया गया है या किसने लिंक किया है इसको? तो मैं जानना चाह कि भैया इसके ऑथर या एडिटर कौन है जिसने इनको इसको लिंक किया है। तो मुझे पता चला कि अगर आप हिस्ट्री कॉलम में जाते हो, पेज के हिस्ट्री कॉलम में, तो आप एडिटर का नाम देख सकते हो, ऑथर का नाम देख सकते हो। तो अगर दोस्तों जो विकीपीडिया पेज है सुशांत सिंह राजपूत का, उसके अगर आप ऊपर में जाओगे तो आप हिस्ट्री कॉलम एक है, लेकिन ये आप केवल लैपटॉप एंड कंप्यूटर से देख पाओगे, मोबाइल पे नहीं देख पाओगे। तो मैं कंप्यूटर पे गया, मैंने उस हिस्ट्री कॉलम पे जैसे ही क्लिक किया तो मेरे सामने एक पेज ओपन हुआ जिसमें बहुत सारे रिजल्ट थे। मैं नीचे आया, 25 मार्च रात को 11 बजे का एक अपडेट है, सुनीता विक करके हैं, उन्होंने अपडेट किया है कि केस अंडर इन्वेस्टिगेशन बाय सीबीआई। ये अपडेट हुआ है दोस्तों, आप चेक कर सकते हो। ये अपडेट उस समय किया गया है 25 मार्च को 11 बजे। सुनीता विक करके हैं, शायद ये ऑथर हैं या एडिटर हैं, इन्होंने ये अपडेट किया है शायद। लेकिन जब ये अपडेट किया है तो वह विकीपीडिया में रिफ्लेक्ट क्यों नहीं कर रहा है? मैं बोला यार ये कैसे है, एल्गोरिदम का प्रॉब्लम है क्या? तो मैंने देखा बगल में जो जो लाइन है पच्चीस मार्च, उसके बगल में करंट और प्रीवियस का एक छोटा सा बॉक्स बना हुआ है दोस्तों। आप शॉक्ड हो जाओगे। जैसे ही मैंने प्रीवियस किया क्लिक, तो वहाँ पे लिखा हुआ था cause of suicide by hanging, जो पहले, उसको फिर चेंज किया गया है case under investigation by CBI, ये प्रीवियस में लिखा हुआ। अब जैसे ही मैंने करंट पे क्लिक किया तो मैं देख के शॉक्ड हूँ कि फिर से उसको चेंज करके कर दिया है cause of death hanging by suicide by hanging कर दिया गया। ये ये तो इंटरनेट इंटेंशनली हो गया ना। एक बार तो लिखा गया कि cause of death by hanging, जो जो शुरू में रिवील हुआ, फिर पता चला कि ये सीबीआई केस अंडर सीबीआई है, फिर से उसको चेंज करा के cause of death by hanging कर दिया गया। ये तो इंटेंशनली किया गया है, ये तो आप सीधा सीधी स्क्रीनशॉट पे देख सकते हो। तो भैया एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है विकीपीडिया के लिए कि भैया ये कौन है, और विकीपीडिया क्या इसको मॉनिटरिंग नहीं करता है क्या? कोई भी कुछ आके लिख देता है, आप आप उसको चढ़ा देते हो क्या? दोस्तों आप इस बारे में क्या सोचते हो ज़रूर कमेंट करिएगा और इस वीडियो को ज़रूर सबको शेयर करिएगा ताकि हमारी आंखें खुले कि आखिर ये ऑनलाइन ऑनलाइन ये हो क्या रहा है विकीपीडिया में, क्यों नहीं विकीपीडिया चेंज कर रहा, क्यों इंडिया टुडे को ही वहाँ पे लिंक कराया गया है। ये बहुत बड़ा सवाल है दोस्तों जो हमें पूछनी है, और ये मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ इस बारे में जो मैंने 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 इस पे ढूंढा है या रिसर्च किया है। मैं एक ssr वॉरियर हूँ और मैं क्यूरियस हूँ जानने के लिए कि और इंसाफ दिलाने के लिए ssr को, बस मेरा इतना ही एजेंडा है।
बट अगर ये सीबीआई या ईडी या कोई उनके एक्सपर्ट देखेंगे तो ज़रूर फाइंड आउट कर पाएंगे कि भैया ये ये किसने चेंज किया है। आप आईपी ट्रैक कर सकते हो या जो भी आपका मेथड हो उससे हो सकता है। दोस्तों आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा और जस्टिस फॉर ssr.